नमस्कार, स्वागत है आपका श्रीमद् वाल्मीकि रामायण अखंड पाठ के अंतर्गत एकादशाधिक शततमः सर्ग में, अर्थात 111वें सर्ग में। उत्तरकांड का अंतिम सर्ग और श्री Valmiki Ramayan का भी अंतिम सर्ग है ये, और हमारे इस रामायण पाठ का अंतिम चरण। साढ़े तीन साल से भी ज़्यादा हो गए इस रामायण पाठ को करते करते, और आज है इसका समापन। आज के सर्ग में है रामायण काव्य का उपसंहार और इसकी महिमा। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज का पाठ। एतावदेतदाख्यानं सोत्तरं ब्रह्मपूजितं रामायणमिति ख्यातं मुख्यं वाल्मीकिना कृतम्। ततः प्रतिष्ठितो विष्णुः स्वर्गलोके यथा पुरा, येन व्याप्तमिदं सर्वं त्रैलोक्यं सचराचरं। ततो देवाः स गन्धर्वाः सिद्धाश्च परमर्षयः नित्यं शृण्वन्ति संहृष्टाः काव्यं रामायणं दिवि। इदमाख्यानमायुष्यं सौभाग्यं पापनाशनं। रामायणं वेदसमं श्राद्धेषु श्रावयेत् बुधः। अपुत्रो लभते पुत्रमधनो लभते धनं, सर्वपापैः प्रमुच्येत पादमप्यस्य यः पठेत्। तो लव और कुश श्री राम को रामायण का कुछ अंतिम भाग सुना रहे हैं। कहते हैं कि महर्षि वाल्मीकि द्वारा निर्मित यह रामायण नामक श्रेष्ठ आख्यान उत्तरकांड सहित इतना ही है। ब्रह्मा जी ने भी इसका आदर किया है। इस प्रकार भगवान श्री राम पहले की ही भांति अपने विष्णु स्वरूप से परम धाम में प्रतिष्ठित हुए। उनके द्वारा चराचर प्राणियों सहित यह समस्त त्रिलोकी व्याप्त है।
उन भगवान के पावन चरित्र से युक्त होने के कारण देवता, गंधर्व, सिद्ध और महर्षि सदा प्रसन्नता पूर्वक देवलोक में इस रामायण काव्य का श्रवण करते हैं। यह प्रबंध काव्य आयु तथा सौभाग्य को बढ़ाता है और पापों का नाश करता है। रामायण वेद के समान है। विद्वान पुरुषों को श्राद्धों में भी इसे पढ़कर सुनाना चाहिए। इसके पाठ से पुत्रहीन को पुत्र और धनहीन को धन मिलता है। जो प्रतिदिन इसके श्लोक के एक चरण का भी पाठ करता है, वह सब पापों से छुटकारा पा जाता है। पापान्यपि च यः कुर्यादहन्यहनि मानवः पठत्येकमपि श्लोकं पापात् स परिमुच्यते। वाचकाय च दातव्यं वस्त्रं धेनो हिरण्यकं वाचके परितुष्टे तु तुष्टाः स्युः सर्वदेवताः। एतदाख्यानमायुष्यं पठन् रामायणं नरः। सपुत्रपौत्रो लोकेऽस्मिन् प्रेत्य चेह महीयते। रामायणं गोविसर्गे मध्याह्ने वा समाहितः। सायाह्ने वा पराह्ने च वाचयन्नावसीदति। अयोध्यापि पुरी रम्या शून्या वर्षगणान् बहून्। ऋषभां प्राप्य राजानं निवासमुपयास्यति। जो मनुष्य पापी है, प्रतिदिन पाप में लगा रहता है, वह भी यदि इसके एक श्लोक का भी नित्य पाठ करे तो सारी पाप राशि से मुक्त हो सकता है। इसकी कथा सुनाने वाले वाचक को वस्त्र, गौ और सुवर्ण की दक्षिणा देनी चाहिए। वाचक के संतुष्ट होने पर सभी देवता संतुष्ट हो जाते हैं। यह रामायण नामक प्रबंध काव्य आयु की वृद्धि करने वाला है। जो मनुष्य प्रतिदिन इसका पाठ करता है, उसे इस लोक में पुत्र पौत्र की प्राप्ति होती है और मृत्यु के पश्चात परलोक में भी उसका बड़ा सम्मान होता है। जो प्रतिदिन एकाग्रचित्त हो, प्रातःकाल, मध्याह्न, अपराह्न अथवा सायंकाल में रामायण का पाठ करता है, उसे कभी कोई दुख नहीं होता है।
श्री रघुनाथ जी के परम धाम पधारने के पश्चात रमणीय अयोध्यापुरी भी बहुत वर्षों तक सूनी पड़ी रहेगी। फिर राजा ऋषभ के समय यह आबाद होगी। एतदाख्यानमायुष्यं स भविष्यं सहोत्तरं कृतवान् प्रचेतसः पुत्रस्तद्ब्रह्माप्यन्वमन्यत। अश्वमेधसहस्रस्य वाजपेयायुतस्य च लभते श्रवणादेव सर्गस्यैकस्य मानवः। प्रयागादीनि तीर्थानि गङ्गाद्याः सरितस्तथा नैमिषादीन्यरण्यानि कुरुक्षेत्रादिकान्यपि गतानि तेन लोके अस्मिन् येन रामायणं श्रुतं। हेमभारं कुरुक्षेत्रे ग्रस्ते भानौ प्रयच्छति। यश्च रामायणं लोके शृणोति सदृशावुभौ। सम्यक् श्रद्धा समायुक्तः शृणुते राघवीं कथाम्। तो प्रचेता के पुत्र महर्षि वाल्मीकि जी ने अश्वमेध यज्ञ की समाप्ति के बाद की कथा एवं उत्तरकांड सहित रामायण नामक इस ऐतिहासिक काव्य का निर्माण किया है। ब्रह्मा जी ने भी इसका अनुमोदन किया था। इस काव्य के एक सर्ग का श्रवण करने मात्र से ही मनुष्य एक हजार अश्वमेध और दस हजार वाजपेय यज्ञों का फल पा लेता है। जिसने इस लोक में रामायण की कथा सुन ली, उसने मानो प्रयाग आदि तीर्थों, गंगा आदि पवित्र नदियों, नैमिषारण्य आदि वनों और कुरुक्षेत्र आदि पुण्य क्षेत्रों की यात्रा पूरी कर ली। जो सूर्य ग्रहण के समय कुरुक्षेत्र में एक भार सुवर्ण का दान करता है और जो लोक में प्रतिदिन रामायण सुनता है, वे दोनों समान पुण्य के भागी होते हैं। जो उत्तम श्रद्धा से संपन्न हो श्री रघुनाथ जी की कथा सुनता है, वह सब पापों से मुक्त होता है और विष्णु लोक में जाता है। सर्व पापात् प्रमुच्येत विष्णुलोकं स आदिकाव्यमिदं त्वार्षं पुरा वाल्मीकिना कृतम्। यः शृणोति सदा भक्तया स गच्छेद्वैष्णवीं तनुं। पुत्रदाराश्च वर्धन्ते सम्पदः सन्ततिस्तथा। सत्यमेतद्विदित्वा तु श्रोतव्यं नियतात्मभिः। गायत्र्याश्च स्वरूपं तद् रामायणम् अनुत्तमं। यः पठेत् शृणुयान्नित्यं चरितं राघवस्य भक्त्या निष्कल्मषो भूत्वा दीर्घमायुरवाप्नुयात्। चिन्तयेत् राघवं नित्यं श्रेयः प्राप्तुं य इच्छति। श्रावयेदिदमाख्यानं ब्राह्मणेभ्यो दिने दिने। आगे कहते हैं कि जो उत्तम श्रद्धा से संपन्न श्री रघुनाथ जी की ये कथा सुनता है वो सब पापों से मुक्त हो विष्णुलोक में जाता है। जो पूर्व काल में वाल्मीकि द्वारा निर्मित इस आर्ष रामायण आदि काव्य का सदा भक्ति भाव से श्रवण करता है वह भगवान विष्णु का सारूप्य प्राप्त कर लेता है। इसके श्रवण से स्त्री पुत्रों की प्राप्ति होती है, धन और संतति बढ़ती है। इसे पूर्णतः सत्य समझकर मन को वश में रखते हुए इसका श्रवण करना चाहिए। यह परम उत्तम रामायण काव्य गायत्री का स्वरूप है। जो कोई भी प्रतिदिन भक्ति भाव से श्री रघुनाथ जी के इस है वह निष्पाप होकर दीर्घ आयु प्राप्त कर लेता है। जो कल्याण प्राप्ति की इच्छा रखता है उसे नित्य निरंतर श्री रघुनाथ जी का चिंतन करना चाहिए। ब्राह्मणों को प्रतिदिन यह प्रबंध काव्य सुनाना चाहिए। यस्त्विदं रघुनाथस्य चरितं सकलं पठेत् सोऽसुक्षये विष्णुलोकं गच्छत्येव न संशयः। पिता पितामहस्तस्य तथैव प्रपितामहः तत्पिता तत्पिता चैव विष्णुं यान्ति न संशयः। चतुर्वर्गप्रदं नित्यं चरितं राघवस्य तु तस्मात् यत्नवता नित्यं श्रोतव्यं परमं सदा। शृण्वन् रामायणं भक्त्या यः पादं पदमेव वा स याति ब्रह्मणः स्थानं ब्रह्मणा पूज्यते सदा। एवमेतत् पुरावृत्तम् आख्यानं भद्रमस्तु वः। प्रव्याहरत् विस्रब्धं बलं विष्णोः प्रवर्धता। आगे कहते हैं कि जो इस श्री रघुनाथ चरित्र का पाठ पूर्ण कर लेता है, वह प्राणांत होने पर भगवान विष्णु के ही धाम में जाता है, इसमें संशय नहीं है। इतना ही नहीं, उसके पिता, पितामह, प्रपितामह, वृद्ध प्रपितामह तथा उनके भी पिता भगवान विष्णु को प्राप्त कर लेते हैं, इसमें संशय नहीं है। श्री राघवेंद्र का यह चरित्र सदा धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष चारों पुरुषार्थों को देने वाला है। इसलिए प्रतिदिन यत्नपूर्वक निरंतर इस उत्तम काव्य का श्रवण करना चाहिए, जो रामायण काव्य के श्लोक के एक चरण या एक पद का भक्ति भाव से श्रवण करता है, वह ब्रह्मा जी के धाम में जाता है और सदा उनके द्वारा पूजित होता है। इस प्रकार इस पुरातन आख्यान का आप लोग विश्वासपूर्वक पठन करें, श्रवण करें, आपका कल्याण हो और भगवान विष्णु के बल की जय हो, जय हो, जय हो। इस प्रकार रामायण के इस महात्म्य के साथ हम श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के उत्तरकांड में 111वां सर्ग पूरा करते हैं। इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकिये आदि काव्ये उत्तरकांडे एकादशाधिक शततमः सर्गः। इति श्रीमद् वाल्मीकि रामायणं संपूर्णम्। ॐ श्री सीतारामचन्द्राभ्यां नमः।